ये आदमी कुत्ते की ओर देख रहा होता है, तभी उसकी गर्लफ्रेंड उसे बुला लेती है। तो वो आदमी सोचता है कि वो कुत्ता उसकी गर्लफ्रेंड का होगा और वो आराम से अपना काम करने लगता है। पर तभी उस आदमी को कुछ अजीब सा महसूस होता है, तो वो अपने कमरे की गेट की ओर देखता है तो उसे किसी की चलने की परछाई दिखती है। तो वो आदमी अपनी गर्लफ्रेंड से पूछता है कि तुम्हारे पास कोई डॉग है? तो उसकी गर्लफ्रेंड उसे साफ इनकार कर देती है। फिर तभी उन दोनों को बाहर से किसी की आवाज आती है, तो उसकी गर्लफ्रेंड बोलती है कि तुम्हारे बगल में एक बेड रखा है। तो वो आदमी उस बेड को लेता है, पर जैसे ही उस बेड को लेने ही वाला होता है वैसे ही कमरे का गेट खुल जाता है और फिर जैसे ही वो दोनों बाहर देखते हैं तो देखकर हैरान हो जाते हैं। रिया नाम की एक लड़की एक गांव में रहती थी और उस गांव का नाम था रवांडा। वो पूरा गांव गंदगी से भरा हुआ था क्योंकि उन लोगों को साफ सफाई का महत्व पता नहीं था। रिया अपने घर से रोज स्कूल जाती थी। जब वो स्कूल जाती थी तब उसे रास्ते में एक घर दिखता था और वो घर बहुत सुंदर था और उस घर में बिल्कुल भी गंदगी नहीं थी। तो रिया जब भी उस घर को देखती थी तो उसके दिमाग में सिर्फ एक ही बात चलती थी कि ये पूरा गांव इतना गंदा और ये घर इतना सुंदर कैसे हो सकता है। तो ये एक दिन की बात है, जब रिया स्कूल से वापस आ रही होती है तो रिया के हाथ में एक चिप्स का पैकेट होता है, तो वो चिप्स का पैकेट उस घर के अंदर डाल देती है। तो जैसे ही रिया उस घर के अंदर कचरा डालती है वैसे ही अचानक से उस घर का गेट खुल जाता है और एक अजीब सी आवाज आती है और रिया उस घर के अंदर चली जाती है। गांव वालों का कहना था कि उस घर में एक औरत रहती थी और वो औरत बहुत साफ सफाई करती थी, पर एक दिन वो औरत किसी हादसे की वजह से मर जाती है, पर उस औरत की आत्मा अभी भी उस घर के अंदर है। रात के 10 बज चुके थे और रिया के पेरेंट्स बहुत चिंता में थे। तभी रिया घर में आ जाती है। रिया के पेरेंट्स रिया से कुछ पूछते हैं पर रिया उनके सवालों का जवाब नहीं देती है और सीधे अपने कमरे की ओर चली जाती है और अपने कमरे का गेट बंद करके वो रोने लगती है क्योंकि रिया के अंदर उस औरत की आत्मा थी। वो औरत अपने घर को बहुत साफ रखती थी पर लोग उसके घर के अंदर कचरा फेंकते थे, इसलिए वो औरत एक बीमारी की वजह से मर गई। और उस औरत ने उन गांव वालों को एक श्राप दिया कि कोई भी मेरे घर के अंदर कचरा डालेगा मैं उसके शरीर के अंदर आ जाऊंगी। पर रिया एक झाड़ू लेती है और अपने पूरे घर को साफ करने लगती है। रिया के पेरेंट्स रिया को रोकने की बहुत कोशिश करते हैं पर रिया उनकी एक भी नहीं सुनती है और रिया घर का सारा कचरा डस्टबिन में डाल देती है। और फिर रिया अपने पूरे गाँव को साफ करने लगती है और रिया को देखकर सारे गांव वाले रिया का साथ देते हैं और अपने पूरे गांव को साफ करते हैं। तो ये वीडियो आपको डराने के लिए नहीं था, ये वीडियो आपको समझाने के लिए था। तो साफ सफाई कीजिए पर शुरुआत अपने घर से कीजिए। तो अगर आपको हॉरर वीडियोस पसंद है और आप डरना चाहते हैं तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं अगली हॉरर वीडियो में।